सभी को नमस्कार, मैं योगी ज्वाला, आप देख रहे हैं UP Live TV. आइए आज हम लोग योग एवं आयुर्वेद का जो अनुपम संग्रह है, आज हम लोग फिर से एक नए विषय के साथ, एक नई औषधि के साथ और नए आसनों के साथ अपनी बीमारियों को कैसे दूर करें, खुद के शरीर को कैसे स्वस्थ रखें, खुद के शरीर को कैसे निरोग रखें, वह हम कैसे प्रसन्न रह सकते हैं, हम लोग उसके बारे में जानेंगे। आज हम जानेंगे कि हम अपनी बालों को काला कैसे कर सकते हैं। आज हमें जानना है कि जो मोटापा से परेशान है वो अपने आसपास किचन में उपलब्ध ऐसी कौन सी औषधि है जिसका सेवन करके अपने मोटापा को दूर कर सकते हैं। आज हम जानेंगे जिनको अरुचि हो जाती है किसी भी चीज़ को खाने में, या फिर उनका मन नहीं लगता, या फिर हमेशा कहीं न कहीं उनकी मन खिन्नताओं से परिपूर्ण रहता है, तो हम अरुचि को कैसे दूर करें। आज हम जानेंगे जिनके चेहरे में कील मुहासे हो जाते हैं, हम उनको कैसे ठीक कर सकते हैं। हमें जानना है कि जो केस की समस्याओं से परेशान हैं, जो बालों की समस्याओं से परेशान है, जिनके केस ठीक नहीं हैं, जिनके बाल काले नहीं हैं, जिनके बाल घने नहीं हैं, जिनको डैंड्रफ की समस्याएं हैं, उसको कैसे ठीक करें। आज हम जानेंगे जो लोग उन्माद से परेशान रहते हैं उनको कैसे ठीक किया जाए। आज हम जानेंगे कि हम अपनी पेट की समस्याओं को कैसे ठीक कर सकते हैं, पेट की जठराग्नि को कैसे प्रदीप्त कर सकते हैं, हम अपनी गैस को, अपनी कब्ज को, अपनी उदर विकार को कैसे ठीक कर सकते हैं, आज हमें उसके बारे में जानना है। तो आज का जो हमारा औषधि है, मैं आपको बताना चाहता हूं कि आज की जो हमारी औषधि है ये उस औषधि का पेड़ है। आप देख सकते हैं, इसको मैंने आपको दिखाने के लिए लेकर के आया। ये है क्या? ये नींबू है। आप सभी को पता है कि ये जो पत्तियां हैं यह नींबू की पत्तियां हैं। और जो नींबू होता है, आप सभी को पता है कि नींबू कैसा होता है। तो मैं आपको नींबू को भी दिखाता हूँ। देखिए, ये पेड़ में लगा हुआ यह नींबू है। तो इस नींबू को हम औषधि के रूप में कैसे प्रयोग करते हैं, इस नींबू के कैसे सेवन करने से हमारा मोटापा कम हो सकता है, इस नींबू के किस प्रकार सेवन करने से हमारी बाल ठीक हो सकते हैं, इसी नींबू को किस प्रकार से हम सेवन करें जिससे कि हमारे कील मुहासे दूर हो सकते हैं, हमारे चेहरे की समस्या दूर हो सकती है। हम लोग इस विषय पर चर्चा करेंगे। उस विषय पर चर्चा करने से पहले हम लोग कुछ योगासन करेंगे जिससे कि हमारे पेट की समस्याएं दूर हो सकती हैं। तो हम लोग आराम से बैठ करके योग मुद्रासन करेंगे। तो देखिए, योग मुद्रासन बहुत ही सरल होता है। हम अपनी स्थितियों को चेंज कर लेते हैं इस तरीके से।
हम अपनी स्थितियों को चेंज कर लिए। हम क्या करते हैं, योग मुद्रासन करने के लिए पहले हम लोग पद्मासन लगाते हैं। तो ध्यान दीजिए, पद्मासन में आपको क्या करना रहता है कि आप अपने दोनों पैरों को एक दूसरे के ऊपर लगा करके रखें। हम दोनों पैरों को पहले सीधा कर लेते हैं एवं एक एक पैर को एक दूसरे के ऊपर इस तरीके से लगा करके रख लेते हैं। इस तरीके से हम बैठ जाते हैं। हमें करना है योग मुद्रासन। तो देखिए, जब हम योग मुद्रासन करें तो हम योग मुद्रासन को दो तरीके से करेंगे, क्योंकि दो विधियां हैं योग मुद्रासन की एवं दो पोजेस होते हैं योग मुद्रासन की। तो अगर हमें अपनी इंसुलिन को ठीक रखना है, अपनी पेट की पेनक्रियाज को ठीक करना है और हम चाहते कि हमारे पेट में कोई समस्याएं न रहें, तो हम लोग अपनी शुगर को भी ठीक करना चाहते हैं, तो हम क्या करेंगे कि हम लोग प्रतिदिन योग मुद्रासन का अभ्यास करेंगे। तो हमने आपको दिखाया कि हम एक दूसरे के ऊपर हमने अपनी दोनों पैरों को इस तरीके से एक दूसरे के ऊपर लगा के रखा। अब आप दोनों पैरों को इस तरीके से लगाने के बाद आप क्या करेंगे, मैं अपनी स्थिति को चेंज करता हूँ। हम एक दूसरे के ऊपर पैरों को लगा लेते हैं। अब हम क्या करेंगे, हम बहुत आसान तरीके से दोनों हाथों को इस स्थिति में लाते हैं और इस स्थिति में लाने के बाद हम धीरे-धीरे नीचे चलेंगे। तो यही हमें और आपको करना है। हम आप क्या करते हैं, दोनों हाथों को यहाँ लगाइए आप नाभि के बीचों बीच। और जिनको समस्याएं हों, एक चीज़ का और भी ध्यान देंगे, जो लोग इस स्थिति में पैरों को न लगा पाएँ या जो लोग पद्मासन नहीं लगा सकते हैं तो वो लोग सिद्धासन लगा के इसका अभ्यास करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि यह ज़रूरी नहीं है कि हम योग मुद्रासन करें एवं अगर हमारे दोनों पैर नहीं लग रहे हैं तो हम योग मुद्रासन ना करें। आपको बहुत ज़्यादा समस्या हो, आप आराम से पालथी लगा के बैठ जाइए, आप इस तरीके से बैठ जाइए, फिर धीरे-धीरे आप नीचे कीजिए। तो आप अपनी क्षमता अनुसार, आप अपने शरीर की स्थिति अनुसार एक एक आसनों को करेंगे। तो हम लोग क्या करते हैं, हम लोग योग मुद्रासन करेंगे। तो आइए दोनों हाथों को आप इस तरीके से अंदर लाएं, सांसों को बाहर करते हुए हम धीरे-धीरे नीचे की ओर चलते हैं इस तरीके से, इस तरीके से। आप दोनों हाथों को मुट्ठियां बना के नाभि के पास लगाएं एवं धीरे-धीरे सांसों को बाहर करते हुए हम क्या करते हैं, आराम आराम से नीचे की ओर आते हैं। अपनी मस्तक को आप जमीन से लगाएं, ये इस तरीके से आपको रोज योग मुद्रासन की जो पहली स्थिति है इसका तीन से पाँच बार अभ्यास करना है। जो लोग इस तरीके से कर पाएँ अच्छा है, एवं जो लोग अपनी ठोड़ी को ज़मीन से लगा सकते हैं तो उनके लिए भी अच्छा है। तो आपको क्या करना है, अगर अपनी ठोड़ी को ज़मीन से लगाना है तो भी आपको घबराना नहीं है। हम दूसरी स्थिति में योग मुद्रासन करते हुए अपनी ठोड़ी को ज़मीन पे भी लगाने का प्रयत्न करेंगे। तो आइए, जो दूसरी स्थिति है योग मुद्रासन की, अभी हम लोगों ने पहली स्थिति में हाथों को आगे लगाकर योग मुद्रासन किया है एवं दूसरी स्थिति में हम हाथों को पीछे ले चलते हैं। सांसों को बाहर करते हुए आप धीरे-धीरे नीचे की ओर आएं इस तरीके से।
हम पहले मस्तक को लगाते हैं इस तरीके से, कुछ देर रुकते हैं। जिनका मस्तक लग जाए वो ठोड़ी को लगाए। ध्यान दीजिए, अगर आपकी ठोड़ी ज़मीन से नहीं लग रही है तो आप ज़बरदस्ती ना करें, आप केवल अपने मस्तक को लगाने का प्रयास करें। इस तरीके से सांसों को बाहर करते हुए आप धीरे-धीरे नीचे आएं। अपने मस्तक को आप ज़मीन से लगाएं। याद रखिए, अगर आप इस तरीके से रोज करेंगे तो आपके पेट के जो पेनक्रियाज है वो भी सबल रहेंगे। आपके जो कब्ज हैं, जो आपकी एसिडिटी है, जो लोग शुगर से परेशान हैं उनके लिए यह बहुत ही उत्तम आसन है। और अगर इतना हो जाए तो कोशिश करें अपनी ठोड़ी को ज़मीन से लगाने की। इस तरीके से रोज़ दो से तीन बार एक एक अभ्यासों को वो करेंगे। तो एक तो हम लोग योग मुद्रासन करेंगे, योग मुद्रासन की जो पहली एवं दूसरी स्थिति है उसका अभ्यास करेंगे। साथ ही साथ हम लोग एक और भी आसन करेंगे जो हमारी पेट संबंधी समस्याओं को दूर करता है। तो हम आराम से बैठ जाते हैं इस तरीके से। देखिए, हम आराम से बैठ गए हैं। तो आपको क्या करना है, बिल्कुल इसी स्थिति में आराम से बैठना है। आपके जो दोनों घुटने हैं ये बिल्कुल आपस में मिले होते हैं, जो दोनों हमारी पैर के पंजे होते हैं वह बिल्कुल बाहर की ओर इस स्थिति में लगे होते हैं। तो आपको पैर के पंजों को बाहर रखना है एवं पैर के पंजों को बाहर करके आपको इस वज्रासना को लगा करके बैठना है। देखिए, जो लोग वज्रासना करते हैं तो वज्रासना करने का लाभ यह होता है कि हमारी पेट की एक तरीके से समस्त समस्याएं जो होती है, पेट की समस्याएं क्या होती है सभी को पता है कि एसिडिटी होती है, कब्ज होती है, उनका उधर ठीक नहीं होता है जिस भी व्यक्ति का, या फिर गैस की समस्या होती है, कॉन्स्टिपेशन उनका बढ़ जाता है। तो ऐसी स्थिति में क्या करेंगे, पेट के सिस्टम को हम सिस्टमेटिक करने के लिए हम लोग आराम से प्रतिदिन इस आसन में तीन मिनट से लेकर के पाँच मिनट तक आप इसमें बैठने का अभ्यास कीजिए। ध्यान दीजिए, जो लोग बहुत मोटे हैं, जिनका थाइस बहुत बढ़ गया है, ऐसे लोग इस आसन को अगर नहीं कर पा रहे हैं तो कोई बात नहीं, वह आराम से सीधे बैठें एवं सीधे बैठ करके अपनी कमर, कंधे, गर्दन को सीधा रख करके हाथों को ध्यान मुद्रा की स्थिति में लगा करके बैठने का प्रयत्न करें। एवं जो लोग कर सकते हैं वह लोग इस तरीके से इसका अभ्यास करेंगे, क्योंकि जब हम इस तरीके से अभ्यास करते हैं तो यही एक ऐसा आसन है जो भोजन के पश्चात व्यक्ति करता है, अन्यथा कोई आसन, कोई प्राणायाम नहीं है जो हम भोजन करने के बाद करें। क्योंकि भोजन करने के बाद इसको इसलिए किया जाता है कि जिनके भी पेट की समस्याएं होती है, यह आसन वज्रासन जो है, इसे वज्रासना हम इसलिए कहते हैं, वज्र का अर्थ होता है कठोर। तो हम इसे जब लगा करके बैठते हैं तो हमारी पेट के संबंधी जो समस्त समस्याएं होती है वह धीरे धीरे दूर हो जाती है और व्यक्ति की हर समस्याएं पेट से संबंधित होती है। अगर हम पेट की समस्याओं को ठीक कर लें, अगर हम पेट की व्याधियों को ठीक कर लें, तो धीरे धीरे हमारे शरीर में जो भी समस्याएं हैं, हमारे शरीर में जो भी व्याधियां हैं, वह धीरे धीरे दूर हो जाती हैं। तो हमें प्रतिदिन इस वज्रासना का कम से कम तीन मिनट से लेकर के पाँच मिनट तक अभ्यास करना है, सुबह एवं शाम जब हम भोजन करें उसके बाद। साथ ही साथ हमें योग मुद्रासन की पहली एवं दूसरी स्थिति का भी अभ्यास हमेशा करना है, जिससे कि हम इन सारी समस्याओं से मुक्त हो सके। आइए अब हम आराम से बैठ जाते हैं। अब हम चर्चा करेंगे कि हमारा जो मोटापा है वह कैसे कम होता है, जो अरुचि की समस्या है वह कैसे ठीक होगी, जो व्यक्ति केस को लेकर के परेशान है उनके केस कैसे ठीक होंगे, हमें इसके बारे में जानना है। तो हम लोग इसके बारे में जानेंगे कि हमारी चेहरे की जो झुर्रियाँ हैं वह कैसे ठीक हो सकती हैं, चेहरे पे जो हमारे कील मुहासे हैं वह कैसे ठीक हो सकते हैं, हमें उसके बारे में जानना है। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि यह जो नींबू की जो औषधि है, यह जो नींबू है यह तो एक तरीके से आप कह सकते हैं कि यह आपके लिए रामबाण ही है। यह किसी रामबाण या फिर किसी संजीवनी से नींबू आपके लिए कम नहीं है। अगर आप नींबू का प्रतिदिन सेवन करना शुरू कर दीजिए तो आप बहुत बड़ी-बड़ी समस्याओं को दूर कर सकते हैं। तो आपको अपनी बहुत बड़ी-बड़ी समस्याओं को दूर करने के लिए यह जो नींबू है, इस नींबू को आप 100 से 200 ग्राम गुनगुने जल में दो चम्मच इस नींबू के रस को आप मिला करके एवं एक चम्मच शहद को मिला करके जब आप उसे गुनगुना गुनगुना ही सेवन करते हैं, जैसे हम लोग चाय गुनगुना पीते हैं, वैसे जब हम उस गुनगुने जल का सेवन नींबू एवं शहद के साथ करते हैं तो हमारा जो मोटापा होता है वह कम होता है। इसके लिए हमको बहुत ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। जिनको अरुचि हो जाए वो लोग क्या करेंगे कि नींबू के जो शरबत होते हैं, नींबू की शरबत जो हो उसमें जितना शरबत हो उतना पानी और मिला दीजिए, उस पानी को आप मिला दीजिए, फिर उसमें दो लौंग मिला दीजिए, दो से चार काली मिर्च डाल दीजिए। मिलाने के बाद उसे पीजिए और जब आप उसे पिएंगे तो आपकी जो अरुचि की समस्या है वह दूर हो जाती है। इसी नींबू को जिनको कील मुहासे हो जाते हैं, जिनको चेहरे में दाग धब्बे जाएं झुर्रियाँ हो जाती हैं, वह लोग इसी नींबू को काट करके अपने चेहरे पर लगाएं उसको और पूरे चेहरे को एक तरीके से हम इसे लेप कर दें और कहीं भी कोई जगह छूटा न रह जाए। हम इसलिए इस नींबू को काट करके अपने चेहरे पे लगाते हैं, जिससे कि हमारे दाग धब्बे झाई झुर्रियाँ जो होती है वह दूर हो जाती है।
जिनको केस की समस्या है, जिनके बाल काले नहीं हैं या फिर जिनके बाल बहुत झड़ते हैं, जिनके बालों में बहुत डैंड्रफ है, वह लोग क्या करेंगे, कुछ नहीं करना है। इस नींबू को आंवला रस के फलों में, जो आंवला का फल होता है चाहे तो उसको, या फिर आंवला रस में हम आंवले के जो फल होते हैं उसको पीस लेते हैं, फिर उसमें यह नींबू मिला देते हैं काट करके। मिलाने के बाद हम उसका लेप लगाते हैं, जिससे कि जो हमारी रूसी होती है, जो बालों में डैंड्रफ है जिनके, वह डैंड्रफ भी दूर हो जाता है। उसके बाद क्या करना है, जिनको अपनी बालों को काला करना है या जिनके बाल घने नहीं है, जो अपनी बालों को घुंघराला करना चाहते हैं, वो लोग क्या करेंगे, मेथी दाना, ध्यान दीजिए, पहला हो गया आपका मेथी दाना एक चम्मच, और 10 से 15 बेर होता है, बेर के 10 से 15 पत्ते, एक चम्मच मेथी दाना, 10 से 15 बेर के पत्ते को आप पीस कर सिर में लगाएं एवं एक घंटे तक उसको छोड़ दीजिए। एक घंटे बाद आप उसको धुल दीजिए। जब इस तरीके से आप इसका प्रयोग करते हैं तो फिर आपके जो बाल होते हैं वह घुंघराले हो जाते हैं। साथ ही साथ जब लोग गर्मियों में इसका सेवन करते हैं, गर्मियों में लोग ज़्यादा सेवन करते हैं, गर्मी में मौसम इतना ख़राब होता है, इतने तमाम तरह की लू चलती रहती है, हवाएं चलती रहती हैं, तो जब गर्मी में हम नींबू का सेवन करते हैं तो हम तमाम तरीके की लू से और जो गर्मियां हैं, जो और भी समस्याएं होती हैं, हम उससे बच सकते हैं। तो इस तरीके से हम नींबू को औषधि रूप में प्रयोग करके हम अपनी इन सभी समस्याओं का निदान कर सकते हैं। तो जो लोग चाहते हैं कि अपनी इन समस्याओं को दूर कर सके, बालों की समस्या हो या चेहरे की झुर्रियाँ हों या फिर दाग धब्बे हों या फिर उनका मोटापा है या फिर कील मुहासे हैं या फिर बालों में रूसियाँ हैं, तो ऐसे तमाम समस्याओं के लिए आप नींबू का प्रयोग कीजिए एवं नींबू के प्रयोग मात्र से अपनी इन सभी समस्याओं को दूर करके आप घर बैठे-बैठे अपना इलाज कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, और अगली कुछ नए औषधि के साथ अगली नए समस्याओं के लिए कौन सा आसन करें उसके साथ हम आपसे फिर मिलेंगे। तब तक आप लोग बिल्कुल स्वस्थ रहिए, प्रसन्न रहिए, देखते रहिए UP Live TV. सभी को जय श्री कृष्णा।